परीक्षाओं की तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल बटन पर क्लिक करना ना भूलें।
हेलो फ्रेंड्स, माइसेल्फ पंकज और स्वागत है आपका लॉजिक Guru में। जी हाँ दोस्तों, ये है हमारा next video PROGRAMMING WITH ASP.NET PGDCA 2nd SEM Makhanlal Chaturvedi का लेक्चर नंबर 8, जिसमें हम यूनिट 4 को स्टार्ट करने वाले हैं। तो ज़्यादा समय नहीं लेते हुए इस वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके हमें बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा। तो ज़्यादा समय नहीं लेते हुए इसको स्टार्ट करता हूँ, तो बने रहिए हमारे साथ। चलिए इस वीडियो के अंतर्गत हम क्या-क्या देखेंगे, तो सबसे पहले हम इसके अंतर्गत देखेंगे क्रिएटिंग कनेक्शन, कनेक्शन कैसे क्रिएट किया जाता है, introduction of data grid view, data grid view होता क्या है, accessing data using data adapter and data set, data set और Data Adapter का यूज़ करके डेटाबेस से कैसे डेटा एक्सेस किया जाता है, उसी को Data Bind बोलते हैं। Add new record in database, database में नया रिकॉर्ड कैसे जोड़ा जाता है, इसके अतिरिक्त ये, अ, 50% अभी पहले वीडियो में देखेंगे और इसी का आधा पार्ट, इसी वीडियो का आधा पार्ट हम दूसरे लेक्चर नंबर 9 में देखेंगे। तो दोनों ही वीडियो को आपको ज्वाइन करके एक साथ देखना पड़ेगा, तब ये पूरा यूनिट 4 आपको समझ में आएगी, अदरवाइज समझ में नहीं आएगी। तो चलिए ज़्यादा समय लेते हुए इसको स्टार्ट करता हूँ। चलिए तो देखिए, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे ADO.NET क्या होता है वो बता देता हूँ और उसके अंतर्गत ये 5 एलिमेंट्स यूज़ होते हैं वो भी मैं आपको एक एक करके बता देता हूँ। तो ADO.NET क्या होता है, जब हम कोई, अ, डायनामिक एप्लीकेशन बनाते हैं, डायनामिक एप्लीकेशन के दो पार्ट होते हैं। डायनामिक एप्लीकेशन के कितने पार्ट होते हैं? दो पार्ट, एक होता है फ्रंट एंड और एक होता है बैक एंड। बैक एंड मतलब वो डेटाबेस जहाँ पे डेटा को स्टोर करके रखा जाएगा। तो फ्रंट एंड बैक एंड की कनेक्टिविटी के लिए माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने ADO.NET एक टेक्नोलॉजी को बनाया, जिसके अंतर्गत 5 कंपोनेंट दिए गए। ये 5 कंपोनेंट का यूज़ करके आप पूरी डेटाबेस के साथ कनेक्टिविटी कर सकते हो, उसके साथ कम्युनिकेशन कर सकते हो, डेटा को फैच कर सकते हो, डेटा इंसर्ट अपडेट डिलीट जैसे, अ, ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हो। इन 5 एलिमेंट को एक एक करके मैं आपको समझाता हूँ और इन्हीं 5 एलिमेंट पे यूनिट 4 पूरी डिपेंड है। अगर हम इन पाँच यूनिट, पाँचों एलिमेंट्स को एक एक करके समझ लेंगे तो आपको पूरा कंसेप्ट समझ में आ जाएगा। मैं प्रैक्टिकल में आगे इसको समझाता हूँ कि कैसे हम इसको यूज़ करेंगे प्रैक्टिकली। पहला ऑब्जेक्ट आता है कनेक्शन ऑब्जेक्ट। कनेक्शन ऑब्जेक्ट की सहायता से, अ, फ्रंट एंड का कनेक्शन बैक एंड में रखे डेटाबेस के साथ बनाया जाता है। दूसरा आता है हमारा कमांड ऑब्जेक्ट। कमांड ऑब्जेक्ट का यूज़ डेटाबेस में मौजूद टेबल के साथ इंसर्ट, अपडेट, डिलीट और अन्य प्रकार की कमांड परफॉर्म करने के लिए बनाया जाता है। Data adapter, data adapter backend में रखे गए डेटा को फैच करके लाता है और Dataset में स्टोर कर देता है। Dataset एक टेम्परेरी मेमोरी होती है, एक लॉजिकल टेबल होती है जिसमें सारा डेटा अडाप्ट, Data Adapter द्वारा लाकर रख दिया जाता है। उसके बाद कनेक्शन क्लोज भी हो जाए तो डेटाबेस के साथ, Dataset के में रखे गए डेटा के साथ कनेक्शन हम, कम्युनिकेशन हम कर सकते हैं। उसके बाद आता है डेटा रीडर। अगर आपको स्पेसिफिक डेटा या line by line data fetch करके लाना चाहते हैं तो आप डेटा रीडर का यूज़ कर दे, और सभी डेटा लाना चाहते हैं तो Data Adapter का यूज़ करिए। I hope आपको पांचों एलिमेंट समझ में आए होंगे, और अगर नहीं आए तो आगे वीडियो देखते रहिए, एक एक करके हम इसका प्रैक्टिकल करेंगे और आपको समझ में आते चले जाएगा। तो चलिए ज़्यादा समय नहीं लेता हूँ और स्टार्ट करता हूँ इसका प्रैक्टिकल।
चलिए ज़्यादा समय नहीं ले, लेते हुए अब आगे बढ़ते हैं और हम फ्रंट एंड बैक एंड की कनेक्टिविटी करते हैं। लेकिन इसके लिए हमें सबसे पहले डेटाबेस बनाना सीखना होगा। डेटाबेस बनाने के लिए हमें सबसे पहले जाना होगा स्टार्ट मेन्यू में। स्टार्ट मेन्यू में ऑल प्रोग्राम में जाएंगे। ऑल प्रोग्राम में हम एम एस एक्सेस में डेटा बना रहे हैं। आप चाहें तो एस क्यू एल सर्वर में भी बना सकते हैं, पर मेरे सिस्टम में इंस्टॉल नहीं है। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस और माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में एम एस एक्सेस, और एम एस एक्सेस में इसलिए भी बनवा रहा हूँ क्योंकि इसमें आप पिछले सेमेस्टर में पढ़ चुके हैं। चलिए एम एस एक्सेस मैंने यहाँ पे ओपन किया है। इसमें हम डेटाबेस बनाएंगे, वो भी 2002 और 3 के फॉर्मेट में, क्योंकि उसी की कनेक्टिविटी मैं आपको बताऊंगा क्योंकि वो ईजिली हो जाती है। अलग अलग वर्जन की कनेक्टिविटी का कोड अलग अलग होता है। यहाँ पे जाके हमें एक ब्लैंक डेटाबेस लेना है और डेटाबेस ब्लैंक लेने के बाद आप डेटाबेस को कहाँ सेव करना चाहते हैं, यहाँ पर फोल्डर पे क्लिक करना ज़रूरी है आपको। इस पर क्लिक करें और जहाँ पर भी आप डेटाबेस को सेव करके रखना चाहते हैं वहाँ सेव कर दीजिए। फ़िलहाल में मैं डेटाबेस को सी ड्राइव में सेव करके रखना चाहता हूँ, जिसका नाम मैं डेटाबेस ही रखना चाहता हूँ, तो डेटाबेस ही नाम रख दिया। और वर्जन मैंने यहाँ से पहला वाला ले लिया 2002 2003, ओके कर दिया। देखिए यहाँ पे एम डी बी फॉर्मेट आ गया। इसको कर दिया मैंने क्रिएट। अब यहाँ पे टेबल आ जाती है। टेबल के अंदर हमें कुछ फील्ड बनाना होगी। इस पे इसके लिए हमें यहाँ राइट क्लिक करना है और डिज़ाइन व्यू में जाना है। इसके लिए हमें टेबल का नाम पूछा जाता है। टेबल का नाम हमने दे दिया स्टूडेंट और कर दिया ओके। अब एक फील्ड हमें डिफ़ॉल्ट मिल जाती है जो कि होना भी चाहिए, हर एक उसमें एक आईडी होना चाहिए जो कि यूनिक आईडी होना चाहिए जो कि उस रिकॉर्ड को पहचान दे सके, तो हम इस आईडी को रहने देते हैं। इसके अलावा एक एस नेम ले लेते हैं जो कि टेक्स्ट होगा स्टूडेंट का नेम, और फादर नेम ले लेते हैं जो कि फादर नेम होगा। चलिए इसको अब हम सेव कर देते हैं और इसको कर देते हैं क्लोज। तो ये आपका सी ड्राइव में देखिए डेटा बेस सेव हो गया है। ठीक है, चलिए डेटाबेस बनाने के बाद हम डेटाबेस की कनेक्टिविटी कर देख लेते हैं। इसके लिए हमें हमारा सॉफ्टवेयर ओपन करना होगा। इसके लिए ऑल प्रोग्राम में जाएंगे, माइक्रोसॉफ्ट विजुअल स्टूडियो में जाके विजुअल स्टूडियो को ओपन करेंगे। माइक्रोसॉफ्ट विजुअल स्टूडियो को ओपन करने के बाद हम फाइल में जाएंगे, न्यू में जाएंगे और एक नई वेबसाइट ले लेंगे। ठीक है, चलिए तो ये आ गया। अब हमें हमारी वेबसाइट को सेव कहाँ पे करना है, तो मेरी वेबसाइट डी ड्राइव में एस पी नाम के फोल्डर में आठ नंबर का एक फोल्डर है, वहाँ वेबसाइट वन के नाम से सेव हो रही है। ये लोकेशन आपको याद रखना, आप भी अपनी हिसाब से अपनी लोकेशन पर डेटा को, वेबसाइट को सेव कर दीजिए, क्योंकि जहाँ पर वेबसाइट सेव हो रही है उसी फोल्डर में आपको डेटाबेस को रखना होगा, अदरवाइज़ कनेक्टिविटी नहीं होगी। इसको कर देता हूँ मैं क्या, ओके।
चलिए, ऐसा करने के बाद हमारा एक वेब पेज आपको हमको मिल जाता है जो कि लोड हो रहा है, जिसके दो व्यू होते हैं, एक डिज़ाइन व्यू होता है और एक होता है आपका सोर्स व्यू। ये भी लोड हो रहा है, एक दो मिनट वेट करेंगे तो मैं डिज़ाइन व्यू पे क्लिक कर दूंगा। हम्म, ये हमारा पेज लोड हो चुका है, एक डिफ़ॉल्ट पेज। अब इसमें हम डिज़ाइन व्यू पे क्लिक करके डिज़ाइन में आ जाते हैं, क्योंकि हमसे सारा काम हमें डिज़ाइन व्यू में ही करना होता है। अब आप सबसे पहले एक काम कीजिए, आपने जो डेटाबेस बनाया है इसको मिनिमाइज़ कर लीजिए और आपने जो डेटाबेस बनाया है जिसे आपने सी ड्राइव में सेव करके रखा हुआ है उसको यहाँ से उठाकर वहाँ रख दीजिए जहाँ पर आपने अपनी वेबसाइट को सेव किया। मैंने वेबसाइट को डी ड्राइव में एस पी नाम के फोल्डर में आठ नंबर में वेबसाइट वन नाम के फोल्डर में सेव किया है, तो इसके अंदर वो डेटाबेस को रख देता हूँ। मतलब वेबसाइट के पास ही वो डेटाबेस होना चाहिए, अदरवाइज़ वो किसी काम का नहीं होता है। और यहाँ पर आप फिर वापस से मैक्सिमाइज़ करके इस वेबसाइट के नाम पे राइट क्लिक करके रिफ़्रेश फोल्डर कर लीजिए, तो आपका डेटाबेस आपको यहाँ पे दिखाई देने लगेगा। चलिए, ये तो था हमने डेटाबेस बनाना सीखा। अब आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़कर हम देखते हैं कि हम किस प्रकार से डेटाबेस के साथ कनेक्टिविटी करेंगे, डेटा को फेच करके फ्रंट एंड पे लाएंगे और कैसे नया रिकॉर्ड इंसर्ट करेंगे, है ना। और Data Grid View होता क्या है, Data Grid View में ही क्योंकि डेटा हम फेच करके लाने वाले हैं, ये सारे टॉपिक हम यहाँ पे क्लियर करने वाले हैं। तो इसके लिए सबसे पहले एक मैं छोटा सा फॉर्म डिज़ाइन कर लेता हूँ, इंटर नेम, क्योंकि यहाँ से हमें डेटा इंसर्ट करना होगा। इंटर नेम के लिए हमने एक छोटा सा टेक्स्ट बॉक्स ले लिया। देखिए फर्स्ट टाइम कोई एलिमेंट लेते हैं तो उसमें टाइम लगता है, फर्स्ट एलिमेंट लेने में आपको पता है asp.net में ऐसा ही होता है। हम्म, चलिए इसके बाद ले लिया हमने enter F name, father name ले लिया। चलिए उसके बाद एक बटन ले लेता हूँ मैं यहाँ पर इसे सेव करने के लिए। इस बटन के ऊपर टेक्स्ट आप चेंज कर दीजिएगा, इसकी प्रॉपर्टी में जाकर सेव लिख दीजिए, ठीक है। तो अभी हम डेटा को इंसर्ट करना देखेंगे और डेटा को कनेक्टिविटी देखेंगे, दो चीज़ें हम देखेंगे। तो डेटा की कनेक्टिविटी के लिए आपको फॉर्म, हम चाहते हैं कि जैसे ही हमारा वेब पेज लोड हो, हमारा फॉर्म लोड हो, वैसे ही डेटाबेस के साथ कनेक्टिविटी हो जाए, ताकि हमें कनेक्टिविटी करना ना पड़े। तो इसके लिए कोड हम कहाँ पे लिखेंगे, पेज की लोड इवेंट पर ही लिख देंगे, जिसके लिए आप कहीं पे भी खाली जगह पर डबल क्लिक कर दीजिए। डबल क्लिक करेंगे तो पेज की लोड इवेंट आ जाएगी। यहाँ पर हम डेटाबेस से कनेक्टिविटी का कोड लिख देंगे। पर इसके लिए हमें कुछ सोर्स ऐसा ही कनेक्टिविटी नहीं होती है, इसके लिए हमें कुछ लाइब्रेरी इंक्लूड करना पड़ती है। तो वो लाइब्रेरी क्या इंक्लूड करना पड़ती है वो आप ध्यान से देखिए। सबसे ऊपर जाइए, बहुत प्रकार की लाइब्रेरी इंक्लूड है। यहाँ पर हम हमारी लाइब्रेरी इंक्लूड करेंगे, जिसके लिए हम लिखेंगे यूजिंग system dot data dot O L E D B. ये हमारी library O L E D B actual में एम एस एक्सेस के लिए यूज़ करते हैं। अब इसके बाद जो पब्लिक क्लास है, ये जो पब्लिक क्लास है, इसके अंदर हमें वो सारे ऑब्जेक्ट डिक्लेयर करना पड़ेंगे जिनकी सहायता से हम डेटा के साथ कम्युनिकेशन करेंगे। जो हमने पढ़े थे data adapter, data reader, connection object, तो उसको डिक्लेयर करने के लिए हम लिखेंगे O L E D B connection. सबसे पहले हम कनेक्शन ऑब्जेक्ट देखेंगे, O L E D B connection. एक वेरिएबल कुछ भी ले लो, जैसे मान लो मैंने कॉन नाम का वेरिएबल ले लिया, आप सी एन वगैरह कुछ भी ले सकते हो जो आपकी इच्छा हो, is equal to new O L E D B connection. ठीक है, एक वेरिएबल एक ऑब्जेक्ट यहाँ ये डिक्लेयर कर दिया। अब कमांड चाहिए तो O L E D B, O L E D B command, command को नाम हमने दे दिया सी एम डी। इस वेरिएबल का नाम हमने क्या दे दिया, सी एम डी। अब इसके बाद O L E, O L E D B data adapter, इसका नाम डी ए दे दिया, डी ए मतलब Data Adapter. फिर O L E D B data reader, इसका नाम डी आर दे दिया, मतलब डेटा रीडर। और Dataset जो रहता है वो डायरेक्ट यूज़ होता है, Dataset, इसका नाम डी एस दे दिया, डी एस मतलब Dataset. तो ये आपके पांचों एलिमेंट यहाँ डिक्लेयर कर दिए। एक कनेक्शन ऑब्जेक्ट के लिए कौन नाम का ऑब्जेक्ट बनाया, कमांड ऑब्जेक्ट के लिए हमने सी एम डी नाम का ऑब्जेक्ट बनाया, डेटा एडाप्टर के लिए हमने डी ए नाम का ऑब्जेक्ट बनाया, डेटा रीडर के लिए हमने डी आर नाम का बनाया और Dataset के लिए हमने डी एस नाम का ऑब्जेक्ट बनाया। अब इन सब का यूज़ करके हम डेटाबेस के साथ कनेक्टिविटी, इंसर्ट, अपडेट, डिलीट या विभिन्न प्रकार के ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे। तो हम आ जाते हैं पेज लोड इवेंट पे। पेज लोड इवेंट पे हम क्या बनाना सीखेंगे? पेज लोड इवेंट पे हम सबसे पहले कनेक्शन बनाना सीखेंगे। तो कनेक्शन बनाने के लिए ये कनेक्शन स्ट्रिंग आपको याद रखना होगी, आप नोट भी करते जाइए। इसके लिए हम लिखेंगे कौन नाम का वेरिएबल है, उसका नाम con is equal to new O L E D B connection. ठीक है, ये ब्रैकेट ओपन करा, इसका ब्रैकेट क्लोज करा, इसका सेमी कॉलन लगाया, यहाँ पे डबल इन्वर्टेड कॉमा लगाया। अब इसके अंदर हमें पूरा कनेक्शन ऑब्जेक्ट हमारा लिखना है। तो कनेक्शन ऑब्जेक्ट है हमारा एम एस एक्सेस से कनेक्ट होने के लिए, वो है पहले तो प्रोवाइडर हमें बताना पड़ता है उसका ड्राइवर कौन सा कनेक्टिविटी के लिए, तो वो है आपका provider is equal to Microsoft Microsoft dot Z dot O L E D B, sorry बीच में एक जेड लिखा हुआ गया, इसको हटा देते हैं, ओ एल सब कैपिटल में लिखना है ये हमको, स्मॉल में हो गया है, अभी कैपिटल में कर देते हैं, O L E D B dot four point zero, ठीक है। फिर अब सेमीकॉन लगाएंगे, ये हो गया हमारा प्रोवाइडर। अब डेटा सोर्स क्या है, तो हमारा data source is equal to, अब डेटा सोर्स हमारी एप्लीकेशन पाथ में पड़ा है, मतलब सर्वर में पाथ में रखा हुआ है, मतलब हमने डेटाबेस को उठा के वहीं रख दिया है जहां हमारी एप्लीकेशन है। तो इसके लिए हमें यहाँ पे पूरी सर्वर की मैप पाथ देना होगी। इसके लिए एक ब्रैकेट ओपन करेंगे, यहाँ प्लस का सिंबल लगाएंगे, स्पेस देकर, और यहाँ लिखेंगे server dot map path, bracket open करा, यहाँ डेटाबेस का नाम, डेटाबेस का नाम हमने क्या रखा है, डेटाबेस ही रखा है, dot M D B, M D B दो हज़ार तीन का फॉर्मेट लिया था ना हमने। फिर बाहर आए आप, फिर यहाँ प्लस का सिंबल लगाएं, वो बंद करना होगा उसको, ये ब्रैकेट क्लोज करके इसको इस प्रकार से क्लोज कर दीजिए सारे चीज़ों को। तो ये आपका कनेक्शन स्ट्रिंग लिखा गई, ये आपको याद करना होगी पूरी कनेक्शन स्ट्रिंग। कनेक्शन को ओपन करने के लिए कॉन डॉट ओपन लिख देते हैं। अब हमारा कनेक्शन सही क्रिएट हुआ है या नहीं हुआ है, इसको चेक करने के लिए जब हम डेटा इंसर्ट करेंगे उस समय हमें पता लग जाएगा, अभी चेक नहीं कर सकते हैं। तो डेटा इंसर्ट करने के लिए हम डेटा इंसर्ट करने का कोड लिखते हैं। डेटा इंसर्ट करने के लिए आप क्या करिए, सेव बटन पर क्लिक करिए, डबल क्लिक करिए और यहाँ पे डेटा को इंसर्ट करने का कोड लिख दीजिए। इसके लिए हम कमांड ऑब्जेक्ट का यूज़ करेंगे। C M D is equal to New O L E D B command, bracket open करेंगे, यहाँ हम हमारी क्वेरी लिखेंगे और लास्ट में कनेक्शन को पास करेंगे। ये सब आपको याद करना होगा, थोड़ी हाई लेवल प्रोग्रामिंग ज़रूर है पर करना होगा। इंसर्ट इनटू टेबल का नाम, टेबल का नाम हमने क्या रखा था वहाँ पे, स्टूडेंट। उसमें फील्ड के नाम हमने क्या क्या रखे थे, एक रखा था हमने एस नेम और एक रखा था हमने फादर का नेम एफ नेम। फिर उसमें वैल्यूज़ इंसर्ट करवाना है। वैल्यूज़ इंसर्ट कराने के लिए अंदर वैल्यूज़ में सिंगल कोड अंदर आए, डबल कोड अंदर आए, प्लस प्लस अंदर आए, text box one dot text, text box one का टेक्स्ट डॉट टू स्ट्रिंग लगा दीजिएगा पीछे, ये लगाना पड़ती है स्ट्रिंग क्योंकि स्ट्रिंग में कन्वर्ट होता है पूरा टेक्स्ट। फिर यहाँ कॉमा लगाइए, फिर दूसरा है आपका सिंगल कोड अंदर आए, डबल कोड अंदर आए, प्लस प्लस अंदर आए, text box two dot text dot to string. ठीक है, तो ये हमने पूरी इंसर्ट की क्वेरी लिख दी। इसको एग्जीक्यूट कराने के लिए हम C M D dot execute non query लिखेंगे। अब देखते हैं डेटा इंसर्ट हुआ है या फिर नहीं हुआ है। इसको सेव ऑल कर देते हैं हम। और एग्जीक्यूट कराने के लिए आपको पता ही है डीबग में जाना है और स्टार्ट डीबगिंग पे क्लिक करना है। अगर किसी प्रकार की एरर होगी कनेक्टिविटी में तो हमें यहीं बता दी जाएगी। चलिए, तो ये हमारा रन हो चुका है। अब हम देखते हैं कि इसमें रिकॉर्ड इंसर्ट होता है या फिर नहीं होता है। अभी हमारा डेटाबेस ब्लैंक है, यहाँ पर हम रिकॉर्ड करके देखते हैं। इसे मान लीजिए मैंने नाम डाल दिया श्याम और पिताजी का नाम डाल दिया रवि, और इसको सेव करके देखता हूँ मैं। चलिए, अभी मेरे पास में कोई मैसेज नहीं आया क्योंकि मैंने मैसेज नहीं दिया था। इसे मिनिमाइज़ करता हूँ, है ना। और मिनिमाइज़ करने के बाद हमारा सारा डेटा हमने कहाँ पे सेव करके रखा हुआ है, ASp.NET folder के अंदर, ये वेबसाइट एड के अंदर। इस डेटाबेस को ओपन करके हम देखते हैं। ये टेबल को ओपन करते हैं तो देखिए श्याम और रवि हमारा डेटा इंसर्ट हो चुका है। तो हमारा जो कनेक्शन और इंसर्ट की क्वेरी है वो बिल्कुल सही लिखी गई है। तो ये कनेक्शन बन चुका है और एक नया रिकॉर्ड हमने इंसर्ट कर दिया है।
ठीक है, अब इसको मैं वापस से स्टॉप कर देता हूँ, इसको यहाँ पे हम क्लोज कर देते हैं। ठीक है, नेक्स्ट हम देखते हैं डेटा को बैकएंड फ्रंट एंड पे कैसे लाया जाता है, बैकएंड से फ्रंट एंड पे किस प्रकार से फैच किया जाता है। How to accessing data using data adapter and data set, है ना, ये टॉपिक आपको दिया गया था आपके सिलेबस में। तो कैसे फैच करके आप लाओगे, तो लाना कहाँ पर है, लाना आपको है ग्रिड व्यू के अंदर। Data Grid View होती क्या है, Data Grid View एक्चुअल में रो और कॉलम का कॉम्बिनेशन होता है। देखिए यहाँ पर आप जाएंगे टूल्स में, टूल्स में आपको यहाँ पे एक ग्रिड व्यू मिलेगी। इसको मैं नीचे लगा देता हूँ यहाँ पर, तो एक ग्रिड व्यू आपको दिखाई दे रही है। ये ग्रिड व्यू रो और कॉलम का कॉम्बिनेशन होती है। इसमें आपका बैकएंड में रखे गए डेटा को फ्रंट एंड में डिस्प्ले आप करवा सकते हो। ठीक है, तो ये Data Grid View के अंदर डेटा को डिस्प्ले कराने के लिए हम क्या करेंगे, तो उसके लिए हमें कोड लिखना होगा, वो भी हमें पेज की लोड इवेंट पर ही लिखना होगा, ताकि जैसे ही पेज लोड हो तो सारा डेटा हमें इस ग्रिड व्यू में लोड हो जाए। तो आप डबल क्लिक करेंगे पेज पे और ये जो ओपन हमने पेज लोड इवेंट लिखा है, हमारा कनेक्शन लिखा हुआ है, इसी के नीचे हम पेज लोड करने का कोड भी लिख देते हैं। चलिए, इसके लिए हमें Data Adapter का यूज़ करना होगा। D A is equal to new O L E D B data adapter. यहाँ एसक्यूएल की क्वेरी फैच करके लाने के लिए कौन पास करा देते हैं, सिलेक्ट स्टार, स्टार से सारा डेटा आ जाएगा। फ्रॉम टेबल का नाम student, select star from student, इस सारा डेटा आ जाएगा Data Adapter में। ठीक है, इसको हमें Dataset में फिल कराना होता है, तो डी एस को रीइनिशियलाइज कर लेते हैं। D S is equal to new data set, इसको रीइनिशियलाइज किया। यूज़ करने के लिए हमेशा ऐसा करना पड़ता है ताकि हर बार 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 यूज़ कर सकें। और डी ए डॉट फिल, और फिल कर देते हैं इसमें डी एस में। Dataset में ला के रखा जा सकता है ना सारा डेटा, तो हमने Dataset में ला के रख दिया। अब Data Grid View में दिखाना है तो ग्रिड व्यू का नाम है ग्रिड व्यू नाम है उसका, ग्रिड व्यू वन नाम है उसका। तो grid view one dot data source, data का सोर्स क्या होगा, तो डेटा का सोर्स हमारा Dataset है, क्योंकि सारा डेटा हमने डेटा से डी एस में रख दिया। और डेटा को बाइंड करना पड़ेगा, डेटा बाइंडिंग भी आपको मैंने बोला गया है, तो वो इसी को बोलते हैं डेटा बाइंडिंग भी। Grid view one dot data bind, ठीक है, अब इसको हम रन करके देखते हैं। इसके लिए वेबसाइट में जाकर डीबग में जाके स्टार्ट डीबगिंग करेंगे। तो देखिए ये हमारा रन हो चुकी है एप्लीकेशन, जिसमें एक डेटा हमने इंसर्ट करा था, लोड हो चुका है। अगर अब हम कुछ भी डेटा इंसर्ट करेंगे तो हमें यहाँ पर ही दिखाई देगा, हमें अंदर जाके देखने की आवश्यकता नहीं होगी। जैसे नया रिकॉर्ड में इंसर्ट करता हूँ जितेंद्र, और फादर का नेम इंसर्ट करता हूँ यहाँ पर राजा, और ये इंसर्ट करा। इस पेज को रिफ़्रेश करके हम देखेंगे तो देखिए यहाँ पे दो रिकॉर्ड आ गए। तो इस प्रकार से ये Data Grid View के अंदर फेच करके लाना डेटा, इसी को डेटा बाइंडिंग बोलते हैं। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में आता है, डेटा बाइंडिंग क्या होती है। तो इतनी सी ही प्रोसेस लिख कर आना है वहाँ पर, है ना। डेटा बाइंडिंग की इंसर्ट वाली एक लाइन मत लिख कर आइएगा, जो सेव बटन पे लिखी और ये डिज़ाइन ऊपर वाली मत बनाइएगा। ठीक है, अगर इंसर्ट का पूछा है तो ऊपर वाला लिख कर आइएगा। और कनेक्टिविटी तो आपको करनी ही पड़ेगी, डेटाबेस से कनेक्टिविटी नहीं करोगे तो नीचे के ऑपरेशन एक भी परफॉर्म नहीं होंगे। चलिए दोस्तों, ये वीडियो यहाँ पर एंड होता है। मैं आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगले वीडियो का अगला पार्ट आपको देखना ज़रूरी होगा इस वीडियो को पार्ट देखने के बाद। और इसको अगर आप प्रैक्टिकल कर रहे हैं तो इसको सेव करके रख लीजिए, क्योंकि अगला पार्ट को इसी में प्रैक्टिकल करना होगा, इसी के साथ हो सकता है, अदरवाइज़ नहीं हो सकता। क्योंकि अब इसी के अंदर हम नया डेटा को इंसर्ट करना तो देख लिया है, डेटा को अपडेट करना, डिलीट करना, एडिट करना जैसे ऑपरेशन परफॉर्म करना देखेंगे। ठीक है, डेटा रीडर का यूज़ करना भी हम सीखेंगे और हमारी फोर्थ यूनिट एंड हो जाएगी। Thank you. और आप हाँ हाँ आगे ही बता दूं, आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ कमेंट करके बता दीजिए और वीडियो को लाइक करना और शेयर करना ना भूलें, ताकि आपके दोस्तों को भी प्रॉफिट हो सके। Thank you.